पहली तस्वीर देखिए, ये रक्षा मंत्री Rajnath Singh का जाना पहचाना अंदाज है। वो बोलते हैं और साथ साथ उंगलियों के इशारे चलते हैं। समझ में यही आ रहा है जैसे चीन से साफ कह दिया कि अब बहुत हो गया। दूसरी तस्वीर देखिए, इसके मायने भी यही निकाले जा रहे हैं, जैसे Rajnath Singh चीन के रक्षा मंत्री से कह रहे हों कि चीन ने सीमा पर सभी नियमों को तोड़कर घुसपैठ की और यह भारत को बर्दाश्त नहीं होगा। अगर ये तस्वीरें बोल पड़ती तो Rajnath Singh कुछ ऐसा ही बोल रहे होते जैसे 2 महीने पहले वो भारतीय सैनिकों के बीच जाकर लद्दाख में चीन को ललकार कर आए थे। मॉस्को की तस्वीरों ने वही बात याद दिला दी।
हम अशांति नहीं चाहते, हम शांति चाहते। हमारा चरित्र रहा है कि हमने दुनिया के किसी भी देश के स्वाभिमान पर चोट पहुंचाने की कभी कोशिश नहीं की। लेकिन यह भी मैं कह देना चाहता हूं दो टूक शब्दों में, यदि कोई दुनिया की ताकत हमारे स्वाभिमान पर चोट पहुंचाने की कोशिश करेगी तो उसे किसी भी सूरत में हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, उसका हम मुंहतोड़ जवाब देने के लिए भी तैयार रहेंगे।
ये मुंहतोड़ जवाब अब चीन को हर तरफ से मिल रहा है। भारत की ऐसी सख्ती उसने पहले कभी नहीं देखी। मॉस्को में रक्षा मंत्री Rajnath Singh फुल फॉर्म में थे। उनके सामने चीन के रक्षा मंत्री और उनकी टीम की बॉडी लैंग्वेज देखकर यह समझ आ रहा है कि चीन अब बैकफुट पर है। उसके लोग हाथ बांधकर आंखें नीची करके बैठे हैं। जो धोखेबाज होते हैं वो आंखें चुराते हैं, वो सच से सामना नहीं कर पाते। चीन की टीम में यह साफ दिख रहा था। वैसे भी ये मीटिंग चीन के बार बार कहने पर की गई थी। धोखेबाज और झूठे लोग ऐसा ही करते हैं, वो सच का सामना नहीं कर पाते। वैसे भी 2 घंटे 20 मिनट की इस मीटिंग में चीन के पास कहने के लिए नया क्या था? वो वही पुरानी बातें दोहराता रहा। चीन ने अपनी गलती नहीं मानी और सीमा पर टकराव का दोष भारत पर थोप दिया। चीन ने कहा कि आमने सामने बैठकर बात करना जरूरी था, लेकिन वो अपनी 1 इंच जमीन भी नहीं छोड़ेगा। लेकिन Rajnath Singh ने दो टूक बात कह दी और ये कह दिया कि चीन को निर्धारित एलएसी का सम्मान करना होगा। चीन सीमा पर स्थितियां बदलने की कोशिश ना करे और भारत हर हाल में अपनी संप्रभुता की रक्षा करेगा। ये बात भारत पहले दिन से कह रहा है।
मामला हल होना चाहिए, लेकिन कहां तक हल होगा अभी इस संबंध में मैं पूरे कोई गारंटी नहीं दे सकता हूं। लेकिन मैं इतना यकीन दिलाना चाहता हूं कि भारत की एक इंच जमीन को भी दुनिया की कोई ताकत छू नहीं सकती है।
बातचीत से भारत को पहले भी ऐतराज नहीं था। सैन्य बातचीत तो अब भी चल रही है और टकराव बढ़ने के बावजूद भारत चीन के साथ मॉस्को में कूटनीतिक मीटिंग के लिए तैयार हो गया। लेकिन असली समस्या चीन की धोखेबाजी है। चीन पर अब भारत को कोई विश्वास नहीं है और जब तक ये विश्वास वापस लाने के लिए चीन कोई कदम नहीं उठाता, तब तक कोई बातचीत सफल नहीं हो सकती।
It lasted for over 2 hours, and the message given to the Defense Minister of China is that better get back through dialogue, back to the positions where we were, which was we de-escalated, but they refused to disengage from Pangong Tso North.
चीन के बार बार कहने पर ही रक्षा मंत्री Rajnath Singh चीन के रक्षा मंत्री से मिले। 80 दिन में 3 बार चीन के रक्षा मंत्री ने Rajnath Singh से मिलने की अपील की थी, जिसमें इस बार मॉस्को में भारत मीटिंग करने के लिए आखिर में तैयार हुआ। लेकिन भारत के रुख में कोई समझौता नहीं हो सकता। ये बात चीन को पहले भी बताई जा चुकी है और एक बार फिर बता दी गई है। गीता मोहन के साथ आज तक ब्यूरो।